russia ने अपने एक लाख से भी ज़्यादा सैनिकों को यूक्रेन के बॉर्डर पर तैनात कर दिया है। जंग का माहौल बना हुआ है। ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि जल्द ही रशिया यूक्रेन पर अटैक करने वाला है।
nato यानी नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यूक्रेन के पक्ष में है। इसके अलावा कई सारे देश जैसे UK, US, Canada, Lithuania, Georgia, Romania, Moldova, Germany, France, Italy भी यूक्रेन के साथ खड़े हैं।
जिनको nato के बारे में नहीं पता उन्हें बता दूँ कि ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है जिसमें कुल 30 देश हैं, जिसमें से 27 यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, दो नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज़ हैं और एक यूरेशियन कंट्री है। nato का गठन 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। तब इसमें सिर्फ 12 देश थे। nato को बनाने का मेन पर्पस था सोवियत यूनियन को काउंटर करना। ऐसे में एक छोटा सा अटैक भी इन दोनों पक्षों के बीच बहुत बड़े युद्ध में बदल सकता है।
वहीं रसिया के साथ चाइना, ईरान और नॉर्थ कोरिया जैसे देश आ सकते हैं। इसके अलावा कुछ और देश जो पहले सोवियत यूनियन का पार्ट थे, रसिया के साथ खड़े हो सकते हैं, जैसे कि कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, बेलारूस और आर्मेनिया।
चलिए अब हम रसिया यूक्रेन कन्फ्लिक्ट को डिटेल में समझते हैं। पिछले साल नवंबर में सैटेलाइट इमेजेस द्वारा पता लगाया गया कि रसिया लगभग एक लाख सैनिकों को हैवी मिलिट्री इक्विपमेंट के साथ यूक्रेन के ईस्टर्न बॉर्डर पर जमा कर रहा है। दिसंबर में अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बिडेन ने रसिया पर इकोनॉमिक सैंक्शन लगाने की धमकी दी। दूसरी तरफ यूके ने भी रसिया पर इकोनॉमिक सैंक्शन लगाने की बात की। इसी बीच कई सारे देशों ने यूक्रेन में सिटीजन्स को देश छोड़ने की बात कही, क्योंकि रसिया और यूक्रेन में कभी भी लड़ाई छिड़ सकती है। जनवरी में अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की को आश्वासन दिया कि वो यूक्रेन के साथ है, अगर रसिया अटैक करता है तो यूएस यूक्रेन के साथ होगा। इसी बीच nato अपनी आर्मी को शिप्स और फाइटर जेट्स के साथ ईस्टर्न यूरोप में जमा करना शुरू कर देता है। इस दौरान रसिया और यूएसए के बीच डिप्लोमेटिक बातचीत में रसिया कहता है कि nato गारंटी दे कि यूक्रेन को nato का मेंबर नहीं बनाया जाएगा और ईस्टर्न यूरोप में nato अपनी सारी मिलिट्री एक्टिविटी को बंद कर देगा। लेकिन डिप्लोमेटिक बातचीत फेल हो जाती है, क्योंकि यूएस का कहना है कि यूक्रेन एक सोवरेन कंट्री है और उसे इंडिपेंडेंटली डिसीजन लेने का हक है। यूक्रेन और रसिया के बीच सारा झगड़ा इसी बात को लेकर है कि यूक्रेन को nato का मेंबर नहीं बनना चाहिए। अब अगर हम हिस्ट्री में देखें तो ये पहली बार नहीं है जब रसिया यूक्रेन पर अटैक करने जा रहा है। इसके पहले भी रसिया ने यूक्रेन पर अटैक करके क्रीमियन पेनिनसुला पर 2014 में कब्जा कर लिया था। हालाँकि क्रीमिया पहले रसिया का ही पार्ट था, लेकिन 1955 में रसिया ने इसे यूक्रेन को दे दिया था, जिससे कि दोनों देशों के बीच डिप्लोमेटिक रिलेशंस अच्छे हो सके। और फिर 2014 में रसिया ने क्रीमिया पर फिर से कब्जा कर लिया, क्योंकि यूक्रेन का झुकाव यूरोपियन देशों और nato की तरफ ज़्यादा था।
अगर हम अर्ली मॉडर्न हिस्ट्री की बात करें तो सिक्सटीन सेंचुरी से लेकर नाइनटीन सेंचुरी तक यूक्रेन पर अलग अलग टाइम पर अलग अलग एम्पायर्स और किंगडम का रूल रहा। जैसे पोलैंड के राजा ने 1569 से लेकर 1793 तक राज किया। उसके बाद यूक्रेन दो भागों में बट गया, जिस पर ऑस्ट्रिया और रसिया का राज हो गया। यूक्रेन के कुछ हिस्सों पर 1672 से ओटोमन एम्पायर का भी रूल रहा। एटीन सेंचुरी के अंत तक यूक्रेन का ज़्यादातर हिस्सा रशियन एम्पायर के कंट्रोल में आ चुका था। french revolution के बाद नेशनलिज्म यानी राष्ट्रवाद पूरे यूरोप में फैलना शुरू हो चुका था। यही नेशनलिज्म की भावना यूक्रेन में भी फैलने लगी, पर रसिया इस नेशनल नेशनलिज्म की भावना को सप्रेस करने में सफल रहा। यहाँ तक कि रसिया ने यूक्रेनियन लैंग्वेज को सीखना और पढ़ना बैन कर दिया। इसके बाद 1917 में जब रशियन रेवोल्यूशन चल रहा था तो यूक्रेन को यूक्रेनियन सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक ने 1918 में आज़ाद करा लिया, लेकिन 1921 में lenin की Red Army ने यूक्रेन पर फिर से कब्जा कर लिया।
1917 के रेवोल्यूशन के बाद रशियन एम्पायर ख़त्म हो जाता है और 1922 में यूएसएसआर का गठन होता है, जिसमें 15 देश थे। ये सारे देश कम्युनिज्म आइडियोलॉजी में मानते थे। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में जब यूएसएसआर टूटता है तो यूक्रेन को आज़ादी मिल जाती है। यूक्रेन यूएसएसआर का बहुत ही डेवलप्ड रीजन था। यूक्रेन में एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन बहुत ही अच्छा था। रसिया के बाद यूक्रेन यूएसएसआर का सबसे पावरफुल यूनियन था। यूक्रेन में डिफेंस इंडस्ट्री बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड थी। इस तरह यूक्रेन का यूएसएसआर से अलग होना रसिया के लिए एक बहुत ही बड़ा लॉस था। आज़ादी के बाद काफ़ी समय तक रसिया और यूक्रेन के बीच बहुत अच्छे संबंध रहे, लेकिन यूक्रेन का यूरोपियन यूनियन और nato की तरफ झुकाव रसिया को नाराज़ कर देता है। वहीं यूक्रेन की आधी जनता जो यूक्रेन के वेस्टर्न पार्ट में रहते हैं और यूक्रेनियन बोलते हैं, उनका झुकाव यूरोप की ओर है, लेकिन जो जनता यूक्रेन के ईस्टर्न रीजन में रहते हैं और रशियन बोलते हैं, वो रशिया से जुड़ना चाहते हैं। हालाँकि यूक्रेनियन स्पीकिंग लोग यूक्रेन में मेजॉरिटी में हैं। यूक्रेन की जनता में ये डिफरेंस 2013 में एक सीरियस मोड़ ले लेता है, जब यूक्रेन के राष्ट्रपति यानुकोविच रसिया के दबाव में आकर 21 नवंबर 2013 को साइन होने वाले यूक्रेन यूरोपियन यूनियन एग्रीमेंट को कैंसिल कर देते हैं, जिससे यूक्रेन यूरोपियन यूनियन का मेंबर बनने जा रहा था। यानुकोविच की गवर्नमेंट को सपोर्ट यूक्रेन के ईस्टर्न रीजन में रहने वाले रशियन स्पीकिंग लोगों से मिल रही थी। वहीं वेस्ट में रहने वाले यूक्रेनियन स्पीकिंग लोगों को यानुकोविच के इस डिसीजन पर बहुत गुस्सा आया और जगह जगह लोगों ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया। गवर्नमेंट इन प्रोटेस्टर्स को हटाने के लिए वायलेंस का इस्तेमाल करती है। गवर्नमेंट के इस एटीट्यूड पर लोगों को और गुस्सा आ जाता है और प्रोटेस्ट में लोगों की संख्या और भी बढ़ने लगती है। धीरे धीरे प्रोटेस्टर्स की संख्या चार लाख से आठ लाख तक पहुँच गई और प्रोटेस्टर्स भी वायलेंट होने लगे थे। इस रेवोल्यूशन को euromaidan revolution के नाम से जाना जाता है।
प्रेसिडेंट यानुकोविच 23 फरवरी 2014 को देश छोड़कर भागने पर मजबूर हो जाते हैं। अब जो लोग प्रेसिडेंट यानुकोविच की गवर्नमेंट के सपोर्ट में थे, यानी प्रो रशियन लोगों ने एंटी रेवोल्यूशन प्रोटेस्ट शुरू कर दिया। 23 फरवरी को क्रीमिया में भी प्रो रशियन डेमोन्स्ट्रेशन होता है। 27 फरवरी को रशियन ट्रूप्स क्रीमिया के पार्लियामेंट पर कब्जा कर लेते हैं और क्रीमिया में प्रो रशियन गवर्नमेंट को स्टैब्लिश कर देते हैं। एक और इम्पॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताना भूल गया वो ये है कि क्रीमिया 2014 के पहले यूक्रेन का पार्ट तो था, लेकिन ये एक ऑटोनोमस स्टेट था। रसिया की इस हरकत को कई कंट्रीज़ द्वारा कंडेम किया गया और इसे इंटरनेशनल लॉ का वायलेशन बताया गया। रसिया को जी एट ग्रुप से भी निकाल दिया गया। रसिया ने क्रीमियन एनेक्सेशन को जस्टिफाई करने के लिए क्रीमिया में रेफरेंडम करवाया। इस रेफरेंडम द्वारा लोगों से पूछा गया कि क्या वो रसिया को as a federal subject join करना चाहते हैं या वो यूक्रेन का पार्ट बनकर रहना चाहते हैं। क्रीमिया की जनता ने रसिया के फेवर में वोट किया, लेकिन इस रेफरेंडम को इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज नहीं किया गया। इसके कई कारण थे, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण कारण था वो ये था कि रेफरेंडम के टाइम पर रसिया की सेना क्रीमिया में मौजूद थी। इससे लोगों में प्रेशर या डर का माहौल था।